क्या आपको भी लगता है कि आपके मल द्वार पर जब आप मल त्याग करते हैं या लेटरिन के लिए जाते हैं तो उसके बाद में आपको वहाँ पर कुछ गठाने जैसी, कुछ छोटी छोटी गांठें जैसी दिखती है, ऐसा लगता है, या फिर आपको कि वहाँ पर कुछ सूजन जैसा स्वेलिंग सा महसूस हो रहा है जब आप वापस से वहाँ पर सफाई करते हैं, वॉश करते हैं तो, या फिर आपको लगता है कि परमानेंटली वहाँ पर कुछ सूजन जैसी है या कुछ वहाँ पर चने के दाल के आकार के, मटर के आकार के वहाँ पर कुछ गांठ जैसी है, तो यह जो कंडीशन होती है यह आपको पाइल्स या हेमरॉइड्स हो सकता है, यानी आपके मल द्वार पर मस्से हो सकते हैं। और यह जो कंडीशन होती है यह कई बार इतनी पीड़ादायक होती है कि आपके लिए उठना बैठना खाना पीना सब कुछ छूट जाता है, काफ़ी आपको इसमें कष्ट है, काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती है। और यह जो पाइल्स या जो मस्से होते हैं यह इतने कॉमन हो गए हैं कि आपको लगभग सभी घरों में किसी न किसी पर्सन को ये देखने को मिल जाता है। और मेरे पास में इस तरह के पेशेंट काफ़ी आकर मिलते हैं जो कि आके बताते हैं कि उनको लंबे समय से मस्से हैं, उन्होंने ऑपरेशन करवा लिया लेकिन फिर से वो दोबारा उनको हो गए हैं। दोस्तों, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है कि यह जो कंडीशन होती है यह फैमिली में रन करती है, यानी आपके परिवार में है आपको और आपको कब्ज रहता है, आपका खान पान सही नहीं है, तो आपको इसमें होने की आपको बहुत ज़्यादा संभावनाएं होती है। आप ऑपरेशन भी करवा लेते हैं उसके बाद में भी थोड़ी पॉसिबिलिटी होती है कि ये दोबारा से बन जाए। इसलिए यदि आपके साथ में ऐसी समस्या आ रही है तो मैं सजेशन दूंगा एक बार आप homoeopathy ज़रूर लें। आज का वीडियो खास है, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि आप कैसे पहचानेंगे कि आपको कहीं मस्से या हेमरॉइड्स या पाइल्स जो होते हैं वो डेवलप तो नहीं हो रहे हैं या वो मस्से तो नहीं बन गए। इस विषय में हम बात करेंगे, उसके लक्षणों के बारे में हम बात करेंगे। मैं जोधपुर से Dr. Kuldeep Jangid, homoeopathy consultant, एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। इससे पहले भी मैंने पाइल्स के लिए कई वीडियोज़ हैं जो कि बनाए हैं और उसके ट्रीटमेंट के बारे में बताया, उसके लक्षण, उसके कारण के बारे में बताया, उसका homoeopathy मेडिसिन के बारे में बताया। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे खास तौर से केवल लक्षणों के बारे में कि कैसे पहचानें कि कहीं आपको मस्से या पाइल्स तो नहीं हो रहे हैं। दोस्तों, यदि आपके साथ में भी पाइल्स या मस्सों की शिकायत आ रही है या फिर इससे मिलती जुलती फिशर डेवलप हो गए हैं, यानी मल द्वार पर अगर कुछ जिनको कब्ज रहता है, constipation रहता है, स्टूल हार्ड आता है, उनको कट लग जाते हैं वहाँ पे, फिर उसकी वजह से मल त्याग के बाद में काफ़ी जलन रहती है। अगर ऐसी कंडीशन हो गई है यहाँ पर, या फिर आपको मल द्वार के आसपास में आपको फिस्टुला बन गया, एक ऐसा फोड़ा जो कि बार बार फूटता है, ठीक होता है, बार बार फूटता है, ठीक होता है, और यह क्रम लगातार चलता रहता है, यानी अगर आपको फिस्टुला डेवलप हो गया है तो इन सभी कंडीशंस के लिए आप homoeopathy ले सकते हैं। homoeopathy में इस तरह की कंडीशन को दूर करने के लिए काफ़ी अच्छी अच्छी मेडिसिन है जो कि अवेलेबल होती है, काफ़ी अच्छा ट्रीटमेंट होता है। प्रॉपर ट्रीटमेंट के लिए आप चाहें तो मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं सबसे पहले तो ये जो मस्से होते हैं, ये मस्सों के टाइप्स की। तो मस्से दो प्रकार के होते हैं, मुख्य तौर से इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल यानी जो मस्से होते हैं वो अंदर की तरफ रहते हैं और जो एक्सटर्नल होते हैं वो आपको बाहर आपको देखने को मिलते हैं। और यह जो मस्से होते हैं इसके जो इंटरनल और एक्सटर्नल के हिसाब से और उसके अलावा भी और भी कुछ सिम्टम्स होते हैं जो कि आपको देखने को मिलते हैं, ताकि आप उसको सही समय रहते आप उसको पहचान सकें। अब अगर हम बात करें लक्षणों की, तो उसमें जो सबसे पहला होगा वो होता है कि आपको जब कभी भी आप मल त्याग करते हैं तो मल त्याग के बाद में आपको काफ़ी दर्द रहेगा, काफ़ी आपको इसमें पीड़ा रहती है।
कई बार तो ऐसी कंडीशन डेवलप हो जाती है कि पेशेंट को बैठने में दिक्कत आती है। इसके साथ साथ ही जो दूसरा सिम्टम होता है वो देखने को मिलेगा कि वहाँ पर आपको कुछ चने की दाल के आकार के, मटर के आकार के वहाँ पर आपको कुछ गठाने सी, कुछ गांठ जैसी या कुछ सूजन जैसी देखने को मिल रही है। वो सिंगल हो सकती है या पूरी रिंग पर मल्टीपल भी हो सकती है। और यह जो सूजन या जो इस तरह की जो गांठें होती है या जो ग्रोथ होती है, या आपको वहाँ पर बेसिकली वहाँ पर नसों में सूजन होती है। और यह आपको मल त्याग के समय आपको हो सकती है कि मल त्याग के समय आपको हो और उसके बाद वापस से जो ये सूजन या जो गठाने है वो अंदर चली जाए, या फिर परमानेंटली भी वहाँ पर आपको बाहर ये महसूस हो सकती है, आप, आपको रिंग पर आपको सूजन महसूस हो सकती है। ऐसी जो कंडीशन होती है उस कंडीशन में कभी-कभी आपको ब्लड भी आ सकता है। अगर ये सारी सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं तो आपको निश्चित तौर पर आपको हेमरॉइड हो सकते हैं। इसके साथ साथ ही कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जब इंटरनल हेमरॉइड्स या इंटरनल पाइल्स होते हैं उस कंडीशन में आपको बाहर आपको देखने को कुछ भी नहीं मिलेगा जब जब कभी भी आप वहाँ पे छुएंगे तो, लेकिन जब कभी भी आप मल त्याग करते हैं तो मल त्याग के बाद में आपको वहाँ पर ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है। मल त्याग के साथ ही आपको ब्लीडिंग होगी आपको, लेकिन वहाँ पर कोई भी तरह का जनरली ऐसा होता है कि वहाँ पर कोई तरह का दर्द नहीं होता है, ना वहाँ पर कोई इस तरह की कोई ओवरग्रोथ या कोई गठान होगी, केवल वहाँ पे आपको मल त्याग के समय ब्लीडिंग होती है। ऐसी जो कंडीशन होती है वो इंडिकेट करती है कि कहीं आपको इंटरनल हेमरॉइड्स या इंटरनल पाइल्स भी हो सकते हैं। कभी-कभी और भी कोई दूसरी कंडीशन होती है, उस कंडीशन में भी आपको इस तरह की जो मल त्याग के साथ में ब्लीडिंग हो सकती है। इसलिए जब कभी भी आपको मल द्वार मल द्वार से इस तरह की ब्लीडिंग आए तो तुरंत आपको अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके अलावा आपको मल द्वार पर आपको खुजली या ईचिंग महसूस हो सकती है। इसके साथ साथ ही अक्सर देखा गया है कि ये जो सारे सिम्टम देखने को मिलते हैं उसके साथ में अगर आपको कब्ज़ रहता है या आपको मल त्याग के लिए आपको जोर लगाना पड़ता है, स्टूल आपका हार्ड रहता है, कभी एक दो दिन तक आता भी नहीं है, या फिर आपको फैमिली में हिस्ट्री है, परिवार में अगर आपको हेमरॉइड्स या जो इस तरह के पाइल्स या मस्से बनने की अगर आपके परिवार में माताजी, पिताजी, भाई बहन को किसी को है और आपके साथ में ये सिम्टम देखने को मिल रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपको भी ये हेमरॉइड हो सकते हैं या मस्से हो सकते हैं। लेकिन घबराएं नहीं, आप अपने खाने पीने में ध्यान दें। जैसे अपने खान पान में आप फाइबर ऐड करें, ज़्यादा तेज़ मसाले वाला खाना अगर आप लेते हैं या फिर आप फास्ट फूड ज़्यादा लेते हैं, तली हुई चीज़ें ज़्यादा लेते हैं, कचौरी, समोसे, नमकीन वगैरह इस तरह का लेते हैं, आप स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, या फिर आप ऐसा किसी काम है आपको लंबे समय तक ड्राइविंग करना पड़ता है और बहुत ज़्यादा बाहर का खाना पीना होता है और इसके अलावा आपको कब्ज़ बहुत रहता है, तो इन सब चीज़ों को अगर आप दूर करते हैं, उसके साथ साथ में कुछ homoeopathy मेडिसिन अगर आप लेते हैं तो आपको पाएंगे कि आपको इस तरह की कंडीशन में आपको काफ़ी ज़्यादा राहत मिल रही है और हो सकता है आपको ऑपरेशन की भी ज़रूरत नहीं पड़े। यदि आपके साथ में वैसी समस्या आ रही है तो मैं सजेशन दूंगा एक बार आप homoeopathy लें। आप चाहें तो मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मैंने अपना कॉन्टैक्ट डिटेल दे रखा है। मैं उम्मीद करता हूं आज मैंने आपके साथ में जो भी जानकारी शेयर की है, जो मैंने आपको लक्षण बताए हैं मस्से या पाइल्स के बारे में, वो आपको समझ में आए होंगे और आपके लिए काफ़ी जानकारी जो है वो आपके लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगी। इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जैसे भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ सके। Thank you.